तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं यार किस तरीके से आप एक पेन ड्राइव के अंदर मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम को रख सकते हैं और जब आप बूटिंग के टाइम पर आप यूज करेंगे तो वो सारे ऑपरेटिंग सिस्टम आपको वहां शो कर देंगे। तो यानी कि आप एक साथ बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को पेन ड्राइव के अंदर रख के उन्हीं को बूटेबल बना सकते हैं। इससे पहले वाले आपने बहुत सारी ट्रिक्स ऐसी देखी होंगी जिसमें आपको रूफस के थ्रू पेन ड्राइव को बूटेबल बनाना होता था, फिर चाहे वो लिनक्स हो, फिर चाहे वो विंडोज के कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो, लेकिन उसमें एक टाइम पर एक ही आप यूज कर सकते थे। लेकिन अगर मैं आपको बताऊं कि आज मैं आपको एक पेन ड्राइव के थ्रू मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम को एक साथ यूज करना बताऊंगा तो कितना बढ़िया रहने वाला है। इससे होगा क्या कि आप पेन ड्राइव के अंदर बहुत सारे Windows seven, Window Vista, Window ten, Window eleven या फिर लिनक्स, ऐसे बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को एक साथ रख सकते हैं और आप बूटिंग के थ्रू एक ही पेन ड्राइव के थ्रू चाहे जिस मर्जी को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इससे आपका टाइम बचेगा, बार बार आपको अलग अलग पेन ड्राइव नहीं बनानी होगी, एक ही पेन ड्राइव में सारा डेटा रख लीजिए, जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप इसमें आप यूज कर सकते हैं। तो बहुत ही बढ़िया आपको ट्रिक बताने वाला हूं, तो वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना और चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। दोस्तों मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं tech A M C YouTube channel, जिसमें टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ नया आपको बताते रहते हैं। चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और आपको बताता हूं आज पेन ड्राइव कैसे हम बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम एक साथ बूटेबल बना सकते हैं।
तो दोस्तों पेन ड्राइव को मल्टीपल ओएस अगर हमें पेन ड्राइव के अंदर बूटेबल बनाने हैं तो उसके लिए हमें एक सॉफ्टवेयर की रिक्वायरमेंट होगी जिसका नाम होगा ventoy. तो ये ventoy देखने में कुछ इस तरीके से लगता है। तो पहले मैं आपको इसके ऑफिशियल पेज पे लेके चलता हूँ और वहाँ पर आपको थोड़ा सा इसका डिटेल में जानकारी बताता हूँ जिससे आपको कंफर्म हो पाए कि ये कैसे काम करता है और क्या है। तो यह है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट, आप गूगल पे टाइप कर देना नॉर्मली ventoy, तो वहाँ पर इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा, पहले लिंक आ जाएगा। तो उस पर डाउनलोड पर जब आप क्लिक कर देंगे तो आपको ये कुछ इस टाइप से पेज देखने के लिए मिल जाएगा। तो यहाँ पर बहुत अच्छा ये एक टूल बनाया गया है। इससे बेनिफिट ये होगा कि आप एक ही पेन ड्राइव के अंदर बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम रख सकते हैं और ये खासकर उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाला है जो खासकर शॉप वगैरह चलाते हैं, जिनके यहाँ पर लगातार विंडोज़ सेवन, एक्स पी या ऐसे बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने के लिए आते रहते हैं। उस समय पर उन्हें क्या करना पड़ता है, अलग अलग टाइप की पेन ड्राइव का बूटेबल बना के रखना पड़ता है। इससे बचने के लिए सबसे बढ़िया तरीका यह है कि आप ventoy के थ्रू पेन ड्राइव बूटेबल आप बना के then easily उसमें मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम रख सकते हैं और एक ही पेन ड्राइव के अंदर बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम रख के आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले तो हमें रिक्वायरमेंट होगी एक पेन ड्राइव की। तो पेन ड्राइव हमने यहाँ पे ले ली है, सिक्सटी जी बी की एक पेन ड्राइव हमारे पास अवेलेबल है। तो इसी पे हम ये सारे प्रैक्टिकल करेंगे। तो पेन ड्राइव हमारे पास रेडी है, टूल हमने डाउनलोड कर लिया है। डाउनलोड करने का तरीका क्या है, यहाँ पर डाउनलोड पे आप आ जाएंगे और यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है विंडोज़ जिप का, उसे आप कर लेंगे और वहाँ से जब आप एक्सट्रैक्ट कर लेंगे तो आपको कुछ इस टाइप का ये फोल्डर बन के मिल जाएगा। यहाँ पर इस टाइप के कुछ टूल्स होंगे।
अब चलते हैं कि इसमें ये काम कैसे करता है और इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम कौन से इसमें रन करते हैं। तो इसके लिए आप टेस्टेड I S O पे जा सकते हैं। टेस्टेड I S O पे यहाँ पर आपको शो कर देगा कि विंडोज़ के अंदर विंडोज़ सेवन, एट, टेन ये सारे यहाँ पर सर्वर तक यहाँ पर सपोर्ट करते हैं और लिनक्स के अंदर यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर हैं। तो इसमें जैसे मैं आपको एक पॉपुलर बता देता हूँ, पॉपुलर जैसे कि एक डिवाइन हो गया, उबंटू हो गया, सेंटोएस हो गया, आर ई एच ई एल होगा। तो इसके अलावा फेडोरा से लेके बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम हैं ऐसे जो ईजिली इसमें सपोर्ट करते हैं, वो आप लिस्ट यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अब चलते हैं कि इसमें कैसे काम करता है। डायरेक्टली हम फोल्डर पे आ चुके हैं अपने। तो यहाँ पर सबसे पहले जो टूल आ जाता है वो ventoy टू डिस्क आ जाता है। आपको इसी पे क्लिक कर देना है। ये एक एप्लीकेशन होगी तो यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको पहले येस पे क्लिक करना होगा और येस पे क्लिक करने के बाद एक छोटा सा सॉफ्टवेयर है जो क्लियरली एक छोटे से स्क्रीन पर आपको आ जाएगा, देखने के लिए मिलेगा। तो कुछ इस टाइप से यहाँ पर होगा। इस बात का ध्यान रखना है आपको कि आपकी जो पेन ड्राइव है आपको केवल वही सेलेक्ट करनी है। अगर इसके अलावा कोई और कर देंगे तो पूरा फॉर्मेट हो जाएगा। तो इस बात का पूरा ध्यान रखना है आपको। हमारी जो पेन ड्राइव है वो सिक्सटी फोर जी बी वाली है, तो हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पर हमें इंस्टॉल का ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। तो इंस्टॉल पे क्लिक कर जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये बोलेगा कि आपकी पेन ड्राइव को फॉर्मेट किया जा रहा है, तो क्या आप तैयार हैं? तो आप कर देंगे यस। यस करने के बाद फिर से यस कन्फर्म कराएगा और then जो स्टेटस होगा वो यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और जल्दी जल्दी ये आपकी जो पेन ड्राइव है उसे फॉर्मेट करके उसे ventoy टू डिस्क के अकॉर्डिंग यहाँ पर फॉर्मेट कर देगा। अब इसके बाद का जो प्रोसेस होने वाला है बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, तो उसको मैं भी आपको बता देता हूँ। अब इसके लिए आपको क्या क्या रिक्वायरमेंट होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। अभी देखो सक्सेसफुली यहाँ पर ये कंप्लीट हमारा हो चुका है। अब किस तरीके से पेन ड्राइव दिखती है हमारी वो पहले मैं आपको दिखाता हूँ। पेन ड्राइव पर ऑटोमेटिकली लिखा जाएगा ventoy और इसमें ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं होता है। अब सिंपल सा काम क्या है वो समझ लीजिए। अब आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम की I S O files होनी चाहिए। अब I S O file तो आप डाउनलोड कहीं से भी कर सकते हैं। अगर आपको डेमो के तरीके चाहिए तो आप बता देना, मैं आपको टेलीग्राम का लिंक शेयर कर दूंगा, वहाँ से आप I S O file के थ्रू आप काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से ये काम करने वाला है। तो हमारे पास यहाँ पर कुछ I S O पड़ी हुई है, जैसे मेरे पास यहाँ पर विंडोज़ सेवन की I S O पड़ी हुई है, तो पहले मैं आपको वो दिखाता हूँ रन करके। और इसके अलावा और भी ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो यहाँ पर हमारे पास ये रहा विंडोज़ सेवन। अब आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, डायरेक्टली सेंड कर देना है ventoy पर। ventoy पर सेंड करने के बाद ये सीधा जैसे कॉपी पेस्ट होता है पेन ड्राइव के अंदर उसी तरीके से होगा। इसके अलावा आपको ज़्यादा कुछ इसमें करना नहीं होता है। और यहाँ पर आपके पास जो भी और भी कोई ऑपरेटिंग सिस्टम है तो वो भी कर सकते हैं, कोई आर एच ई एल या फिर आपके पास और भी कोई लिनक्स वगैरह हो तो वो भी आप यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं।
तो अब चलो पहले हम इसे हो जाने देते हैं कॉपी पेस्ट। हमारे पास फ़िलहाल के लिए अभी विंडो सेवन पड़ी हुई है, बाकी आप विंडो टेन से लेके जो भी है उसे मल्टीपल यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। अब जैसे मैंने आपको बताया कि टेस्टेड I S O के अंदर यहाँ पर आ रही है तो लिस्ट आपके पास आ जाती है, आप इसमें से ज़रूर चेक कर लेना कि यहाँ पर क्या है, कौन सी यहाँ पर वर्क करती है कौन सी नहीं है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब जैसे विंडोज़ में कहीं पर भी एक्स पी यहाँ पर शो नहीं कर रहा है तो हमें कंफर्म नहीं है कि एक्स पी इसमें काम करती है नहीं, लेकिन मैं एक्स पी फिर भी इसमें सेंड कर दूंगा, उसके बाद हम चेक कर लेंगे। अब दोस्तों मेरे पास एक हायर एंड बूटेबल सी डी भी यहाँ पर पड़ी हुई है, एच बी सी डी, तो इसको भी हम यहाँ पर सेंड कर देंगे। अभी हमारा ये कॉपी पेस्ट पे हो रहा है, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। Then उसके बाद मैं इसे कॉपी करने के बाद आपको फिर पेन ड्राइव में शो करता हूँ। दोस्तों अब आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दोनों को यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर दिया है। इसमें मैंने डायरेक्टली कॉपी पेस्ट किया है, इसमें अलग से कुछ नहीं करना है आपको। तो डायरेक्टली जैसे कॉपी पेस्ट करते हैं उसी तरीके से आप कर देंगे। तो हमने यहाँ पर दो यहाँ पर I S O files यहाँ पर यहाँ पर शेयर कर दी हैं। एक हो गया है हमारा हायर एंड बूटेबल सी डी और दूसरा हो गया विंडोज़ सेवन का। आ, आप इसमें और भी बहुत सारे कर सकते हैं जो भी आपको ठीक लगे। तो चलो अब इसको मैं आपको बूट करके चेक कराता हूँ कि बूट करने पर ये कैसा आता है। बाकी जो पेन ड्राइव बूटेबल का जो मेथड होता है वो सेम होगा। जैसे आप सिस्टम को रीस्टार्ट करेंगे वहाँ पर बूटेबल आपको ऑप्शन दबाना होगा और वहाँ पर आपकी पेन ड्राइव आ जाएगी। उसके बाद देखते हैं यहाँ पर क्या शो करता है हमें।
अब दोस्तों देखो ये रही हमारे पास वो पेन ड्राइव, हमने यहाँ पर बूटेबल ये बना दी है ventoy के थ्रू। तो सिक्सटी फोर जी बी की पेन ड्राइव है। अब मैं इसे लगा देता हूँ लैपटॉप में और मैं आपको लैपटॉप में चेक कराता हूँ किस तरीके से ये बूटेबल काम करती है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम जैसी बटन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर बूटेबल के लिए आपको जाना होगा। तो जो भी बटन वहाँ पर आपके पास ऑप्शन अवेलेबल होता है उसको आप प्रेस करना, ठीक है। जैसे मेरा यहाँ पर जो ऑप्शंस आते हैं मैंने वो प्रेस कर दिए हैं और ये कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपके पास आ जाएगा जब आप स्टार्ट करेंगे। तो मेरे पास यहाँ पर आप देखो यहाँ पर फ्लैश यू एस बी ड्राइव आ चुका है। तो इसी पे हमने क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद ये थोड़ा सा लोडिंग में टाइम लेगा, इसके लिए थोड़ा सा आपको वेट करना है। अब आप देखो ventoy यहाँ पर लिखा आ गया है। अब ventoy पे अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पर आपको दो ऑपरेटिंग सिस्टम आ रहे हैं जैसे मैंने आपको बताया था। अब आप चाहो तो इसके अंदर और बहुत सारे कॉपी पेस्ट कर दो, जितना आपको ठीक लगे वैसा आप कर दो। इससे बेनिफिट आपको ये मिलेगा कि आप चाहो तो बहुत सारे इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम रख सकते हो। आप अगर कोई नेटवर्किंग का काम करते हो या फिर आपकी कोई दुकान है जहां पर आपको एक साथ बहुत सारे विंडोज़ को इंस्टॉल करने की जरूरत पड़ती रहती है, तो वहां पर ये सॉफ्टवेयर तो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। इससे पहले हम रूफस का यूज़ किया करते थे जिसमें पेन ड्राइव पहले एक फॉर्मेट होती थी फिर बूटेबल बनती थी, उसमें हर आपको पेन ड्राइव अलग अलग बनानी पड़ती थी। तो इसमें अब ऐसा नहीं है, आप बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम रखकर बहुत सारी चीज़ कर सकते हैं।
तो दोस्तों वीडियो आपको कैसे लगी बताना कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना चैनल। चलो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टॉपिक में एक नई जानकारी के साथ, जिसमें हम आपको कुछ नया सिखाते रहेंगे और आप कुछ नया सीखते रहेगा। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।